ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 channel में आपका स्वागत है। मित्रों, आज इस वीडियो में मैंने आपको भूत प्रेत, अतृप्त आत्मा, पिशाच, राक्षस, जिन, चुड़ैल, उप्परी हवा और हर प्रकार की अदृश्य या दिखने वाली बुरी बला से छुटकारा पाने के अत्यंत सरल दो बिना मंत्र यंत्र पूजा विधि के इस्तेमाल के सटीक और शक्तिशाली संख्यात्मक तावीज़ों के बारे में जानकारी दी है, जिनके प्रयोग से हर प्रकार की बाधा, खतरों और परेशानियों से सुरक्षा मिलती है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। आप इस वीडियो में बताए गए दोनों तावीज़ों में से किसी भी एक तावीज़ या दोनों का प्रयोग कर सकते हो। दोनों का प्रयोग करने से आपको ज़्यादा सुरक्षा प्रदान हो जाएगी। अब मैं आपको इन तावीज़ों के बनाने के विधि के बारे में बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। इन तावीज़ों का आप किसी भी दिन किसी भी समय इस्तेमाल कर सकते हो। अब यह देखिए, पहला तावीज़। यह तावीज़ पानी में घोलकर पीने का ताबीज़ है। इस तावीज़ को एक फ्लैट यानी कि चपटे स्वच्छ छोटे पत्थर पे चंदन की स्याही से अनार के पेड़ के नुकीले लकड़ी के टुकड़े से लिखना है। इसके बाद इस पत्थर को पीने के पानी में धोना है और फिर वह पानी पीना है। इससे भूत प्रेत इत्यादि जीवों से सुरक्षा प्रदान होती है। नमूने के तौर पर मैंने आपको सफ़ेद रंग के कागज़ पर काले रंग के स्याही से यह ताबीज़ बना के दिखाया है, लेकिन आपको पत्थर के ऊपर चंदन की स्याही से यह बनाना है। यह देखिए, मैंने एक स्क्वायर निकाला है और उस स्क्वायर में सोलह छोटे स्क्वायर है और उसमें कुछ अंक है। अब अंक सुनिए, शून्य शून्य नौ आठ। ये एस है, लेकिन ये एस नहीं है, ये एस के आकार की एक आकृति है। फिर पाँच चार छः चार तीन स्टैंडिंग लाइन निकालनी है, खड़ी लाइन। फिर एस है ग्यारह, इक्यानवे, पाँच, एक और दो खड़ी लाइन, फिर वापस दो खड़ी लाइन। अब मैं आपको दूसरे तावीज़ के बारे में बताने जा रही हूँ, ध्यान से सुनिए। यह तावीज़ गले में धारण करने वाला तावीज़ है। इसे सफ़ेद रंग के कागज़ पर चंदन के पेस्ट से एक अनार के नुकीले लकड़ी के टुकड़े से बनाना है। यंत्र बनाने के बाद उसे अच्छी तरह से फोल्ड करके धातु या कपड़े के तावीज़ में डालकर गले में धारण करना है। यह देखिए मैंने कैसे बनाया है। मैंने नमूने के तौर पर सफ़ेद रंग के कागज़ पर काले रंग के स्याही से यह बनाया है, लेकिन आपको सफ़ेद रंग के कागज़ पर चंदन की पेस्ट से बनाना है। यह देखिए एक स्क्वायर निकाला है, उस स्क्वायर में सोलह छोटे स्क्वायर्स है और उसमें कुछ अंक है। आप अंक बताने जा रही हूँ। नौ, एक स्टैंडिंग लाइन है, फिर एस है, वो एस नहीं है, एस के आकृति का, फिर छियासठ, एक, पाँच, शून्य, चार, शून्य, नौ, एक, एस, फिर इक्वल टू, दो लाइन खींचनी है, स्लीपिंग स्लीपिंग लाइन, शून्य, एक, शून्य, एक, शून्य, नौ, एक, एस और चालीस। मित्रों, अगर आपको यह चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।